नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel ITI 360 degrees में। एक वीडियो के माध्यम से मैंने आपको बताया था कि Coursera kya hai और Coursera के क्या बेनिफिट्स हैं और Coursera पे आपको registration kaise karna है। स्टूडेंट्स इसमें registration कर सकते हैं जो आईटीआई में पढ़ते हैं, जो पॉलिटेक्निक में पढ़ते हैं और जो स्किल डिपार्टमेंट मतलब कौशल विकास के स्टूडेंट हैं वो भी इस पर रजिस्टर कर सकते हैं। साथ में ही और भी बीटेक या बीए इनके भी स्टूडेंट इस पर रजिस्टर कर सकते हैं। फिलहाल यूपी स्किल डेवलपमेंट की मिशन के तहत इसमें जो लाखों का कोर्स हो सकता है, जो हो सकता है दस हज़ार का हो, बीस हज़ार का हो या लाखों का कोर्स हो सकता है, वो उत्तर प्रदेश कौशल विकास मिशन के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के आईटीआई के स्टूडेंट के लिए, पॉलिटेक्निक के स्टूडेंट के लिए और कौशल विकास के स्टूडेंट के लिए ये यूपी एसडीएम जो उत्तर प्रदेश कौशल विकास मिशन है उसके अंतर्गत पचास हज़ार registration तक, पचास हज़ार स्टूडेंट तक फ्री में ये कोर्स प्रोवाइड करा रही है। तो छात्रों के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है ये। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी छात्रों ने इस पर registration करा दिया होगा। यदि आपने नहीं कराया तो आप ये वाला वीडियो देख लीजिए। ये वीडियो मैं इसी वीडियो के लास्ट में लगा दूंगा। फिलहाल आज का ये मेरा वीडियो जो registration कर चुके हैं उनको अब कोर्स kaise join karna है, अपने मन के हिसाब से मन मुताबिक कोर्स kaise लेना है, चूज kaise karna है और अपनी ट्रेनिंग जो कोर्स kaise start करना है उसके बारे में आज मेरा ये वीडियो। बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि सर आगे का प्रोसेस क्या है बताइए, तो मुझे लगा ये वीडियो बताना चाहिए। तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए क्योंकि इसमें छोटे-छोटे स्टेप हैं, वो यदि आप मिस कर देंगे तो आपका जो कोर्स है वो स्टार्ट होने में दिक्कत हो सकती है। तो फिलहाल मैं इसको बहुत ही बेसिक तरीके से आपको बताने वाला हूँ, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम अपनी मेल खोलेंगे सबके फ़ोन में। मैं फ़ोन के माध्यम से ही, मोबाइल के माध्यम से ही आपको बता रहा हूँ। तो मोबाइल में मेल खोलेंगे, kaise खोलेंगे मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए सबके मोबाइल में जीमेल होगा। जीमेल पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका मेल है वो खुल के सामने आ जाएगा। उस मेल पे आप क्या करेंगे, आपको टाइप करना है उत्तर प्रदेश स्किल डेवलपमेंट। तो उत्तर प्रदेश स्किल डेवलपमेंट मैं ऑलरेडी इसको टाइप करके रखा हूँ, तो मैं इसको टाइप करूँगा तो यहाँ पर आपको मेल कई देखने को मिल जाएंगी। तो आपको उत्तर प्रदेश स्किल डेवलपमेंट की ये मेल खोलना है। इस मेल में आपको लिखा ऊपर मिल जाएगा you are invited to learn on Coursera. तो Coursera की, की तरफ से ये मेल आया होगा। साथ में यहाँ पर बहुत सारे पॉइंट्स आप पढ़ सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए यहाँ पर join करना है, इसको मैं आपको बताऊंगा थोड़ी देर में। फ़िलहाल मैं इसके और भी बेसिक चीज़ें आपको बता दे रहा हूँ। ये जो कोर्स है वो हंड्रेड परसेंट ऑनलाइन है, मतलब आपको ऑनलाइन लर्निंग होनी है इसके माध्यम से। और ये जो कोर्स है इसकी ड्यूरेशन है वो चार से छः, सिक्स वीक हो सकती है। साथ में ये फ्री है, जो यूपी एसडीएम की तरफ से registration कराएं उन सभी बच्चों के लिए फ्री है। और कोर्स, एक coursera certificate, जो भी आप कोर्स करेंगे उसका आपको certificate भी यहाँ से मिलेगा। फिर आपको कौन-कौन से कोर्स और कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं जो इसमें जोड़े गए हैं। सबसे पहले आर्ट और ह्यूमैनिटीज़ है, इसमें चार सौ तिरपन कोर्सेज हैं। बिजनेस में पंद्रह सौ उनसठ कोर्स हैं, कंप्यूटर साइंस में तेरह सौ अस्सी कोर्स हैं और डेटा साइंस में इतने कोर्सेज हैं। ये सारे कोर्सेज आप एक्सप्लोर करके देख सकते हैं। और उसके साथ मैं एक चीज़ आपको और बता दे रहा हूँ कि इसमें जैसे लिखा है how to learn on Coursera, Coursera works, मतलब Coursera पे आपको कैसे वर्किंग करनी है। तो सबसे पहले लर्न ऑनलाइन, ऑनलाइन आपको लर्निंग करनी है, वीडियो वॉच करने हैं और क्विजेज लेनी है, पार्टिसिपेट करना है ग्रुप डिस्कशन में, और जो असाइनमेंट आपको दिया जाएगा वो आपको कंप्लीट करना है। और उसके बाद आप वेब और मोबाइल के माध्यम से ऑनलाइन लर्निंग भी ले सकते हैं कहीं से भी, और वीडियोस को आप डाउनलोड करके ऑफलाइन भी उसको देख सकते हैं। और शेयर अचीवमेंट्स, मतलब आप अपने जो भी आपने लर्निंग की है उसको आप शेयर भी कर सकते हैं। तो चलिए आपको कोर्स कैसे ज्वाइन करना है, कौन सा कोर्स चूज़ करना है, तो उसके लिए आप क्या करना है, ज्वाइन बटन ज्वाइन नाउ पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप ज्वाइन नाउ पे क्लिक करेंगे तो देखिए एक विंडो यहाँ पर खुल जाएगी। मैं आपको बता दे रहा हूँ कि आगे का प्रोसेस क्या है। तो देखिए मैंने जैसे ही ज्वाइन नाउ पे क्लिक किया तो मेरे सामने ये इंटरफेस खुल के आ गया है। अब मैं क्या करूँगा, कोर्सेज में देख सकता हूँ। सबसे पहले मैं नीचे यहाँ पर जाऊँगा, यहाँ पर आपको मिल जाएगा first steps in linear algebra for machine learning. तो आप इसमें बहुत सारे कोर्सेज हैं, आप इसको एरो पे क्लिक करके इसको आगे बढ़ा के देख सकते हैं। यदि आप इसमें इंटरेस्टेड नहीं हैं तो आप इसको देख सकते हैं, critical thinking skills for university success, आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो इसको देखिए, नहीं है तो आप नीचे आइए। बिजनेस इंग्लिश, इंग्लिश में किसी को इंटरेस्ट है, अगर राइटिंग में है तो आप इसको देखिए, नहीं तो आप आगे जाइए। और आप थोड़ा सा वेट कर लीजिए क्योंकि इसको खोलने में थोड़ा दिक्कत होती है, थोड़ा सा ये नेट स्पीड अच्छी होगी तो जल्दी खुलेगा। फिर introduction to web development, web development computer science के जो बच्चे हैं वो इसको चूज़ कर सकते हैं। जो कंप्यूटर साइंस के नहीं हैं और कंप्यूटर में स्किल लेना चाहते हैं तो वो इसको चूज़ कर सकते हैं। इसमें और भी कोर्सेज हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे Excel skill for business essential, मतलब जिसको एक्सेल पे वर्किंग करनी है बिजनेस पर्पज़ से तो वो एक्सेल में इसको सीख सकता है कि एक्सेल कैसे चलाते हैं। जैसे कंप्यूटर में वर्ड होता है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वैसे ही होता है, तो उस पर भी आप देख सकते हैं। और फिर आपको information and digital literacy for university success, ऐसे करके आप देख सकते हैं। Professional and designing presentations and slides, presentations और स्लाइड्स को आप कैसे बनाएंगे तो वो यहाँ से देख सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर बहुत सारे कोर्स हैं, आप अपने इच्छा के अनुसार स्क्रॉल करते जाइए नीचे और सारे कोर्स को देख लीजिए, जो आपको सूटेबल लगे, जो अच्छा लगे उसी को आपको चूज़ करना है। चूज़ करने के बाद नया क्या होगा, नया कैसे आपको ज्वाइन करना है, चलिए मैं एक आपको करके सैंपल के तौर पे दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि ज्वाइन कैसे करना है। जैसे यही मुझे प्रेजेंटेशन, मुझे सीखना है कि प्रेजेंटेशन कैसे बनाते हैं, स्लाइड्स कैसे बनाते हैं, तो मैं इस कोर्स पे क्लिक करूँगा। क्लिक जैसे ही मैं इस कोर्स पे करूँगा तो देखिए नया इंटरफेस खुलना शुरू हो जाएगा मेरा, और यहाँ पर देखिए सारी चीज़ें आ जाएंगी। ये, ये कोर्सेज है, कोर्स का नाम है, कब से स्टार्ट होगा, अट्ठाईस अक्टूबर से स्टार्ट होगा। और उसके बाद आप यहाँ पर नीचे जाएंगे तो देखिए सारी चीज़ें यहाँ पर मिल जाएंगी आपको देखने के लिए।
आपको यहाँ पर देखिए certificate मिल जाएगा कि certificate आपको मिलेगा, हंड्रेड परसेंट ऑनलाइनिंग होगी और फ्लेक्सिबल डेडलाइंस होंगी और साथ में ये जो कोर्स है उसके लिए आपको 307 आवर्स मतलब 307 घंटा चाहिए कंप्लीट करने के लिए और वो ऑनलाइन के माध्यम से होगी। साथ में इसकी जो इंग्लिश इसकी लैंग्वेज होगी। और वीक फर्स्ट में क्या होगा, वीक फर्स्ट में जैसे पहले वीक में आपको ये सीखने को मिलेगा कि की प्रिंसिपल ऑफ डिज़ाइन, ये आपको सीखने को मिलेगा। इसके लिए आपको 77 आवर्स इस पर वर्किंग करनी पड़ेगी, जिसमें सात वीडियो हैं, छः रीडिंग्स हैं और चार क्विजेज हैं, ये आपको देखना पड़ेगा। यदि आप देखना चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं, तो यहाँ सी ऑल पे क्लिक कर सकते हैं आप। सेकेंड वीक में आपको मिलेगा यहाँ पर 11 वीडियोज़ और ये सेवेंटी सिक्स आवर्स आपको कंप्लीट करने पड़ेंगे और उसके साथ यहाँ पर वीडियोज़ मिलेंगे और रीडिंग्स और क्विजेज मिलेंगी आपको। तो ये सारे चीज़ें आपको देखना है। उसके बाद वीक थ्री फोर आप इन आप इनको अच्छे से पढ़ लेना। उसके बाद इसकी ओवरऑल रेटिंग भी आप देख सकते हैं कि पाँच में से फोर पॉइंट सेवन इसको रेटिंग मिली है इस कोर्स को, यानी कि बहुत अच्छी रेटिंग है इसकी। और आप कमेंट्स भी पढ़ सकते हैं, जिन लोगों ने इसको किया है उनके कमेंट्स पढ़ सकते हैं नीचे जाके, और आप ये सारी चीज़ें देख लेना। मैं ये आपको सैंपल के तौर पे इसको ज्वाइन करना बता दे रहा हूँ कि कैसे इसको ज्वाइन करेंगे। तो हम इनरोल फॉर फ्री इस पर क्लिक करेंगे तो जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं तो एक अलग इंटरफेस खुलकर सामने आता है। तो देखते हैं क्या उसमें डिटेल भरी जाएगी। तो यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन आ रहे हैं। पहला ऑप्शन है कि I am a new Coursera user और I am existing Coursera user. तो मैं नया Coursera यूज़र हूँ अभी, तो मैं पहले वाले पे क्लिक करूँगा, नहीं तो मैं सेकंड वाले पे क्लिक करूँगा। तो चलिए मैं अभी पहले वाले पे क्लिक कर लेता हूँ, I am new user, और कंटिन्यू करता हूँ। तो देखते हैं कि नया इंटरफेस क्या खुल के सामने आएगा। देखिए मैंने न्यू यूज़र पे क्लिक करके उसको आगे बढ़ाया है। तो देखिए यहाँ पर पासवर्ड सेट करने के लिए आया है कि पासवर्ड मुझे सेट करना है और पासवर्ड जो होना चाहिए वो आठ से बहत्तर करेक्टर के बीच में होना चाहिए। तो मैं एक पासवर्ड यहाँ पर बना लेता हूँ, फिर कंटिन्यू पे क्लिक करके आपको बताता हूँ कि नया नया इंटरफेस क्या खुलेगा। देखिए मैंने एक पासवर्ड यहाँ पर सेट कर लिया है। अब मैं कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा तो कंटिन्यू पे जैसे ही मैं क्लिक करूँगा तो देखते हैं कि अगला इंटरफेस क्या खुल के सामने आता है। मेरा जो कोर्स है वो ज्वाइन हो चुका है और मुझे फिर से दूसरा मेरा इंटरफेस खुल के सामने आ रहा है, मुझे रीडायरेक्ट कर दिया जा रहा है। वो कोर्स फ़िलहाल मेरा जो है वो यहाँ से स्टार्ट हो गया है। तो देखिए रीडायरेक्ट होकर मैं फिर से उसी इंटरफेस पे आ गया हूँ जहाँ से मैंने शुरू किया था, इनरोल फॉर फ्री से। तो आप क्या करना, आप फिर से इसी पे क्लिक करना, इनरोल फॉर फ्री पे मैं क्लिक करके आपको बता देता हूँ, फिर देखता हूँ कि नेक्स्ट स्टेप क्या आ रहा है।
तो मैंने इनरोल पर फ्री पे क्लिक किया है, तो देखना यहाँ पर थोड़ा सा समय लेगा, इनरोलिंग हो रहा है, ये थोड़ा सा समय लेगा, आप वेट करिए, इसको छोड़िए मत। और समय लेने के बाद आप देखेंगे अभी कि ये इनरोल हो जाएगा। पहले हमें इसलिए एक आईडी बनानी पड़ी, पासवर्ड जनरेट करना पड़ा, उसके बाद हम फिर से करेंगे तो यहाँ पर इनरोल्ड हो गया है। इनरोल्ड हो गया है मेरा ऑलरेडी। जो भी पासवर्ड आएगा, चाहे उसे सेव करना चाहें तो आप सेव कर सकते हैं, नहीं तो नहीं कर सकते हैं। चलिए, मुझे याद नहीं रखना है तो मैं अपने फ़ोन में इसको सेव कर लेता हूँ। और उसके बाद आपका कोर्स है वो स्टार्ट हो चुका है ऑलरेडी। तो यहाँ पर गो टू द कोर्स पे क्लिक करेंगे, देखते हैं कि आगे क्या हमको देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप देखिए स्टार्ट हो चुका है, यहाँ पर स्टार्ट हो गया है फर्स्ट वीक। देखिए आपको यहाँ पर ट्रेलर देखने को मिल जाएगा, आप स्टार्ट करके इसका ट्रेलर आप देख सकते हैं। और पहला जो पार्ट है वीक फर्स्ट है, यहाँ पर आपको पूरा मिल जाएगा सिलेबस और क्विज वगैरह सब। सेकेंड वीक का पूरा सिलेबस, क्विज क्या क्या करना है आपको, वो सारी चीज़ें आपको इस कोर्स को ज्वाइन करने के बाद पता चल जाएगी। तो उम्मीद करते हैं कि ऐसे आप लोग अपना कोर्स है अपने इच्छा के अनुसार ज्वाइन कर सकते हैं और साथ में ही उसका certificate भी आप ले मिल जाएगा जब आपके पूरा चार वीक का या छः वीक का जो भी सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग अगर कंप्लीट हो जाता है, सारी क्राइटेरिया आप पूरा फुलफिल कर लेते हैं, तो आपको इसका certificate ऑटोमेटिक ऑनलाइन ही जनरेट हो जाएगा, आपके मेल पे ऑलरेडी आ जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप सभी छात्रों को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कि कोर्स कैसे join करते हैं। और उत्तर प्रदेश सरकार ने ये आप लोगों के लिए बिल्कुल ही निःशुल्क करके रखा है। निःशुल्क आप इसको join करिए। मैं तो कहता हूँ बहुत अच्छा प्रोग्राम आपको फ्री में सीखने को मिल रहा है। यदि आप कहीं कंप्यूटर वाले कैफ़े पे जाएंगे, वहाँ अपनी फ़ीस देंगे, उसके बाद ये चीज़ें सीखने को मिलती हैं। या फिर और सारे कोर्स हैं, इंग्लिश लर्निंग है, लर्निंग क्लास में जाएंगे तो वहाँ आपको फ़ीस देनी पड़ेगी। यहाँ पर उत्तर प्रदेश सरकार ने आप छात्रों की मदद के लिए, हेल्प के लिए, डिजिटल लर्निंग को बढ़ावा देने के लिए ये कोर्सेज स्टार्ट किए हैं। तो उम्मीद करता हूँ मैं कि आप सभी छात्र इसको join करेंगे, अपने भविष्य को, अपने कैरियर को बहुत अच्छे से आगे बढ़ाएंगे। साथ में मैं आप लोगों से उम्मीद करता हूं कि ये जानकारी आप अपने दोस्तों में, अपने फ्रेंड्स में सभी को शेयर करेंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा छात्र इसके लाभ उठा सकें। आपने मेरा पिछला वीडियो भी बहुत ज़्यादा शेयर किया था, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये भी वीडियो आप शेयर करिए ताकि सारे बच्चे जो रजिस्टर किए हैं एटलीस्ट वो तो सारे बच्चे इसको join कर ही लें, क्योंकि इसमें आपको कोई कॉस्ट नहीं देनी है। जो भी लर्निंग भी लेनी है उसमें भी आपको वीडियो ही देखना है और साथ में ही अपनी स्किल को इम्प्रूव करते जाना है, कोई भी फीस आपको नहीं देनी है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, आपके जितनी भी डाउट्स हैं वो क्लियर हो गए होंगे, आप कोर्स बहुत अच्छे से join कर सकते हैं। यदि फिर भी आपको कोई कठिनाई होती है कोर्स join करने में तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।